DigiforTech YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक करें। आप में से मेरे 99.6% जो यूज़र हैं वो बिना सब्सक्राइब किए मेरे चैनल के वीडियोस को देखते हैं। प्लीज़ ऐसा ना करें, क्योंकि मुझे अपने चैनल को मोनेटाइज करने में आप सभी की हेल्प की ज़रूरत है। आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके देखें, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है और पूरी कंटेंट को देखें, स्किप ना करें, जिससे कि मैं अपनी वॉच आवर भी इंक्रीज़ कर पाऊँ। मेरे चैनल पे केवल सब्सक्राइब्ड यूज़र है 0.4% और नॉन सब्सक्राइब्ड है 99.6%। अगेन मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करके ही वीडियोस देखें और वो भी पूरी वीडियोस देखें। आपको मेरे चैनल DigiForTech पे बहुत सारे इंफॉर्मेशंस मिल जाएंगे, जैसे कि आप मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट की मदद से अपनी ज़रूरत के सारे वीडियोस देख सकते हैं। मैं अच्छे कंटेंट्स जल्दी से अपडेट करते रहता हूं जो भी मार्केट पे नया आता है। साथ में आपको इंफॉर्मेटिव वीडियोस देता हूं जितनी अच्छी डिटेलिंग के साथ दे सकूं। और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको सभी चीज़ें हिंदी पे अच्छी सी डिटेल्स पे मिलती हैं। साथ में आप मुझे telegram पे, twitter पे, pinterest पे, instagram पे, reddit पे, tumblr पे, facebook पे, सभी जगहों पे फॉलो कर लीजिए। मैसेज कर सकते हैं आप मुझे सब जगह पे। आपका कोई भी डाउट होगा मैं सॉल्व करने के लिए ज़रूर कोशिश करूंगा। साथ में आप मेरे चैनल को प्लीज़ अगेन रिक्वेस्ट कर रहा हूं मैं, सब्सक्राइब जरूर।
मैं आप सभी को DOT OS 5.1.3 का रिव्यू देने वाला हूं, जो मैंने लोड किया है Redmi Note 4 पे। Android 11 बेस्ड ये रोम है। इस पे हम आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको डिटेल्स दिखा देता हूँ। देखिए, ड्रॉइड का नाम है DOT OS का, droid on time, code name Mido है, Android 11 है, DOT OS जी ऐप वाला मैंने लोड किया है 5.1.3, 5 अगस्त 2021 का लेटेस्ट बिल्ड का किया है। और इसमें मैं आपको दिखा दूं, कर्नल जो है 4.9 स्लीपी का कर्नल यूज किया गया है। ये आप देख सकते हैं, ये डिफॉल्ट वॉलपेपर है। नोटिफिकेशन सेट आपको इस तरीके का मिलेगा। इस पे आप और चाहें तो एडिट पे जाके अपने नोटिफिकेशन सेट्स इनेबल कर सकते हैं, जैसे मैंने इनेबल कर दिया है। लेफ्ट साइड पे आपको गूगल पेज मिल जाएगा, जो कि सबसे कन्वीनियंट होता है बहुत से यूजर्स के लिए। राइट साइड पे आपको कुछ नहीं है। अब बात करते हैं प्री इंस्टॉल ऐप्स की। तो प्री इंस्टॉल पे आप शुरुआत करते हैं कैमरा से। आपको ये वाला कैमरा ऐप मिलेगा। मैंने दो कैमरा ऐप टेस्टिंग के लिए डाउनलोड किया है, एक जी कैम गो, एक फुल वेरिएंट जी कैम। इसके अलावा अब अगला मैं आपको सबसे पहले बताता हूं, प्ले स्टोर आपका सर्टिफाइड है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाने वाला है। बैंकिंग रिलेटेड आप सेटिंग में जाएं, अबाउट पे जाएं और देखिए डिवाइस इज सर्टिफाइड। इसका मतलब इस कस्टमरों में आप आराम से कोई भी बैंकिंग ऐप यूज कर सकते हैं, पेटीएम, फोन पे, कुछ भी।
अब हम आगे चलते हैं, इसमें आपको बहुत कम ऐप मिलेगा। मैं तीन चार ऐप एक्स्ट्रा इंस्टॉल किया हूँ, आपको इतने ऐप देखने को नहीं मिलेगा। तो आप जी ऐप लोड होके आया है, आप अपने जरूरत के हिसाब से लोड कर सकते हैं। देखिए बहुत ज़्यादा फास्ट फ्लुएंट है और काफ़ी कुछ एम आई यू आई वाला ही यूजर इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। साथ में अगर मैं वॉल्यूम सेट की भी बात करूं तो आप देख सकते हैं ये भी काफ़ी एम आई यू आई 11 वाला या 12 वाला में सब आपको इसी तरीके के पैटर्न्स मिलते हैं। अब मैं आपको कैमरा ऐप ओपन करके दिखाता हूं। सबसे पहले जैसे जी कैम गो पे हम चलते हैं तो आप देख सकते हैं, देखिए मैंने जी कैम गो इनेबल किया है, आराम से ये ओपन हो गया। पोर्ट्रेट मोड और वीडियो सब कुछ इसमें इनेबल है, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं मिलेगा, आप आराम से सब कुछ यूज कर सकते हैं। देखिए सेटिंग्स में मैं जाके आपको दिखा दूं, ये जी कैम गो का सेटिंग है। अब हम चलते हैं अपने मेन गूगल कैमरा पे। तो देखिए गूगल कैमरा जो है अब आप देख सकते हैं, इस पे मैंने ये देखिए मेन वाला जी कैम लोड कर दिया है। सेटिंग्स में जाके मैं आपको सबसे पहले इसका अबाउट अगर दिखा दूं तो आप देख सकते हैं एट वन लेटेस्ट वाला वर्जन मैंने जी कैम लोड किया है जो कि आराम से वर्क कर रहा है। अब आप बात कर लीजिए, देखिए इसमें जूम भी आ गया है सिंगल कैमरा होने के बावजूद। आप देख सकते हैं सिंगल कैमरा का फोन है, इसके बावजूद आपको इसमें वन एक्स टू एक्स का जूम मिलेगा। पोर्ट्रेट मोड में भी आपको one x two x zoom मिलेगा। नाइट साइट का भी फीचर्स आपको मिल चुका है। और वीडियो की अगर मैं बात करूं, देखिए slow motion, time lapse, one x two x भी मिलता है और फोर के इनेबल है। देख, आप देख सकते हैं फोर के थर्टी एफ पी एस मैंने कर दिया है, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं मिलेगा देखने में। इसके अलावा इसमें सेल्फी पे भी आपको सभी चीज इंटरेस्टिंग फैक्टर्स मिल जाएंगे। तो ये कैमरा काफी अच्छा है, नो डाउट। अब बात करते हैं इस फोन पे आपको क्या नया देखने को मिलता है। सबसे पहले आप ये सेटिंग पेज देख लीजिए इसका, जिसमें आपको दिख रहा है कि सेटिंग्स पे किस टाइप के मेनू आएगा। ये आपको अबाउट है। सिस्टम के अंदर आपको सबसे नीचे यहाँ पर मिलेगा सिस्टम अपडेट। आप देख सकते हैं चेक फॉर अपडेट, जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूं नथिंग येट, because मैं सबसे लेटेस्ट रोम का वीडियो बना रहा हूं। इसके बाद अगर हम आगे चलेंगे तो मैं आपको दिखा देता हूं कि इसमें आपको बेसिकली क्या-क्या इंप्रूव चीज मिलता है। देखिए नेटवर्क एंड सेटिंग्स के अंदर आपको वोल्टी इनेबल मिल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने फोन को एयरप्लेन मोड किया है क्योंकि सम टाइम टेक्स्ट कॉल आ जाता है वीडियो के बीच में, इस वजह से आपको इसमें वोल्टी इनेबल है। साथ में अगर कॉलिंग की बात करें तो वॉइस कॉल रिकॉर्डिंग इसमें आपको नहीं मिलता है। जी हाँ, कॉल रिकॉर्डिंग का सपोर्ट नहीं है डेडिकेटेड डायलर पे। इसके लिए आपको कोई प्ले स्टोर के कोई एडिशनल ऐप का सहारा लेना पड़ेगा। ये देखिए अब मैंने एयरप्लेन मोड हटा दिया है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर नेटवर्क आ गया है, वोल्टी का सिंबल भी आ रहा है। अगर मैं आपको सेटिंग्स पे ले जाके दिखाऊं तो आप देख सकते हैं सेटिंग्स पे देखिए नेटवर्क पे ये देखिए जियो, जियो के अंदर आपको काफी सारे देखिए वोल्टी इनेबल मिल रहा है और वाईफाई कॉलिंग मैंने ऑन किया। बट सैड पार्ट ये है Redmi Note 4 के कोई भी कस्टम रोम कोई भी में आपको वाईफाई कॉलिंग देखने को नहीं मिलता है, ना फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगा। तो ये सब जो फीचर्स है रोम डेवलपर कोशिश करते हैं, बट इनके हार्डवेयर पे ही जो इनका चिपसेट है स्नैपड्रैगन 625, इसे चिप लेवल पे डिसेबल करके रखा गया है, इसलिए आप पॉसिबल ही नहीं है कि कर्नल चेंज कर लूं, मैं ये कर लूं, वो कर लूं, कुछ नहीं होने वाला है। आपको कस्टम रोम में जितने फीचर्स मिलने थे अभी तक के डेवलपिंग स्टेट पे मिल चुका है, इससे ज्यादा बिल्कुल नहीं मिलेगा। अब हम आगे चलते हैं। वाईफाई कनेक्टेड डिवाइस में कुछ नहीं है बताने लायक। डिस्प्ले पे बात करें तो आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिल जाएगा, एडाप्टिव ब्राइटनेस, डार्क थीम भी मिल जाएगा। जैसे मैं थोड़ी देर के लिए डार्क थीम ऑन करके दिखा देता हूं, आप देख सकते हैं डार्क थीम में किस तरीके का यूआई इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। इसलिए वीडियो बनाने के लिए मैं डार्क थीम बंद कर देता हूं क्योंकि मेरा कैमरा उतने अच्छे से फोकस नहीं करता है। और इसके बाद आपको बेसिक से जो सेटिंग्स मिलते हैं वो आपको इसमें मिल ही जाएंगे। इसके बाद आगे चलते हैं, साउंड्स में कुछ नया नहीं है। हालांकि इसमें आपको एक अच्छी बात है कि एमआई का डायरेक्ट साउंड के नाम से आपको ये फैसिलिटी दे दिया गया है जो एमआई फोन पे आता है, है ना, हेडफोन के लिए सेटिंग्स, ये आप जैस इक्वलाइजर वगैरह, ये अच्छी बात है। नाम चेंज किया गया है डायरेक्ट साउंड, बट ये है एमआई का ही फीचर। अब आप ऑडियो एम्पलीफिकेशन का यूज ना करें तो अच्छा है। अगर आपका फोन पुराना हो गया, आपको रिंगटोन वॉल्यूम, माइक वॉल्यूम कम लग रहा है, तब आप इसे यूज करें, अदरवाइज मत कीजिएगा क्योंकि ये स्पीकर को डैमेज करता है। हाँ, लेकिन अब पुराना हो गया है फोन, स्पीकर ऑलरेडी कमजोर हो गया तो कर लीजिए, आखिर चेंज करना ही पड़ेगा नया स्पीकर, इसलिए। आगे बढ़ते हैं, इसमें और कुछ नहीं है साउंड के अलावा। बैटरीज पे भी आपको बस यही वाला ग्राफ देखने को मिलता है। बैटरी बैकअप की बात करें तो इस रोम में एक जो मुझे छोटा सा बग दिखा वो है चार्जिंग स्पीड बहुत ही ज्यादा स्लो है। बैटरी बैकअप अच्छा है, चार्जिंग होने के बाद कोई इशू नहीं है, लेकिन जो चार्जिंग का टाइम है वो इतना ज्यादा स्लो है कि आप टॉर्चर्ड हो जाएंगे। मतलब आप रात को लगा के सो जाइए, सुबह सो के उठेंगे तब जाके वो हंड्रेड परसेंट हुआ रहेगा, मतलब इतना स्लो है। अब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद बैटरी के बाद ऐप नोटिफिकेशन में कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। प्राइवेसी पे आपको अगेन इसमें सभी तरीके का, सॉरी सिक्योरिटी के अंदर आपको सब कुछ मिल जाएगा। Fingerprint, face password, smart lock, सब फैसिलिटी मिल जाएगा। लोकेशन, अकाउंट, एसेसिबिलिटी कुछ नहीं है। स्टोरेज मैं दिखा दूं आपको, इस टाइप का स्टोरेज है। ऑपरेटिंग सिस्टम ने लिया है एट पॉइंट सिक्स जीबी, बाकी है अदर डेटास हैं। एक्सेसिबिलिटी के अंदर आपको कुछ नहीं, फॉन्ट वॉन्ट, लोकेशन, जेस्चर वगैरह का सेटिंग मिल जाएगा, कैप्शन वगैरह का, इसमें कुछ एडवांस नहीं है। डिजिटल वेलबींग भी अच्छे से काम करता है, मैं इसे यूज नहीं करता हूं। अगर आप यूज करते हैं तो आपके लिए अच्छी बात है। आप देख सकते हैं कुछ बेसिक्स ग्राफ। इसके बाद आगे बढ़ा जाए, गूगल सर्विसेज कुछ नहीं है। सिस्टम्स पे आपको ये जो जेस्चर है ये कंप्लीट जेस्चर सेटअप है, इसमें आप अपने डिवाइस को जेस्चर के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग जेस्चर कस्टमाइज कर लीजिए। और साथ में आपको यहाँ रीसेट ऑप्शन भी मिल रहा है, system update, developer option pre install होने के बाद आपको इनेबल करके दिया जाता है, तो आपको इसका आदत है, आता है तो छेड़छाड़ कीजिए, अदरवाइज छोड़ दीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें अबाउट भी मैंने दिखा दिया है, सब कुछ हो गया है। Google Play Store, call, driver, इसके बाद यहां पर से आपको दिखाने लायक और कुछ खास इंपॉर्टेंट चीज नहीं है। देखिए म्यूजिक ऐप आपको प्री इंस्टॉल मिलता है, इस पे रेडियो है, और ये फोटोज मिलेगा, बाकी जी कैम, गूगल मैप ये सब मैंने डाला है। क्रोम ब्राउजर आपको मिल जाएगा, कैलकुलेटर, कैलेंडर, प्ले स्टोर और सेटिंग। इस टाइप के फोन्स पे आपको पूरे चीज मिल जाएगा। काफी अच्छा रोम है, फ्लुएंट है, फास्ट है, अपडेटेड है और पहली बात ये ऑफिशियल भी है, स्टेबल है, तो आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। बेस्ट रोम है, आप इस रोम को आराम से इंजॉय कर सकते हैं।
DigiForTech YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक करें। आप में से मेरे 99.6% जो यूज़र हैं वो बिना सब्सक्राइब किए मेरे चैनल के वीडियोस को देखते हैं। प्लीज़ ऐसा ना करें, क्योंकि मुझे अपने चैनल को मोनेटाइज करने में आप सभी की हेल्प की ज़रूरत है। आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके देखें, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है और पूरी कंटेंट को देखें, स्किप ना करें, जिससे कि मैं अपनी वॉच आवर भी इंक्रीज़ कर पाऊँ। मेरे चैनल पे केवल सब्सक्राइब्ड यूज़र है 0.4% और नॉन सब्सक्राइब्ड है 99.6%। अगेन मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करके ही वीडियोस देखें और वो भी पूरी वीडियोस देखें। आपको मेरे चैनल डीजी फॉर टेक पे बहुत सारे इंफॉर्मेशंस मिल जाएंगे, जैसे कि आप मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट की मदद से अपनी ज़रूरत के सारे वीडियोस देख सकते हैं। मैं अच्छे कंटेंट्स जल्दी से अपडेट करते रहता हूं जो भी मार्केट पे नया आता है। साथ में आपको इंफॉर्मेटिव वीडियोस देता हूं जितनी अच्छी डिटेलिंग के साथ दे सकूं। और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको सभी चीज़ें हिंदी पे अच्छी सी डिटेल्स पे मिलती हैं। साथ में आप मुझे telegram पे, twitter पे, pinterest पे, instagram पे, reddit पे, tumblr पे, facebook पे, सभी जगहों पे फॉलो कर लीजिए। मैसेज कर सकते हैं आप मुझे सब जगह पे। आपका कोई भी डाउट होगा मैं सॉल्व करने के लिए ज़रूर कोशिश करूंगा। साथ में आप मेरे चैनल को प्लीज़ अगेन रिक्वेस्ट कर रहा हूं मैं, सब्सक्राइब ज़रूर।